हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे आज में के इंकम टेक्स के नेच्ट टॉपिक को डिसकस करने जाए हैं आज के टॉपिक का नाम है वर्चुए डिजिटर एसेट्स दोस्तों यह बहुती नया कंसेप्ट है बहुत सारी लोगों को होता क्या है ठीक है अब दोस्तों मैं आपको थ्वासा एग्जाम पर इजी फॉर्म में समझाता हूं जिसे आपको समझ में आ जा ठीक है इसे मैंने आपके यह सर्च करकर रखा हुआ है यहां बध्यान दो दोस्तों वाइचुए एसेट्स को हम लोग किप्टू एसेट्स ठीक है दिको असेट्स जो की भाईया हमाई 5 पास होती है जैसे कि यह पैन यह असेट्स है एकि डि़िट्र हुआय होती है उसको वाइस घ करने के समय का सकते हैं आ थीक है इसका नीचे एक्जामपर अगर देखोगे तुम लोग तो फोटोज वीडियो ओडियो फाई प्रेजंटेशन ग्राफिक्स पीडियाफ इस प्रेट्स डॉकुमेंट तो यह एक्जामपर होते हैं डिजिटल एसेट्स के वाइच्वाइट डिजिटल एसेट्स अगर इसकी मी वोडर नमबर टोगन नोट बिंक इंडियन करयंसी व epo Nein how to चाहिए ठीक है जी नहीं होनी चाहिए जनेर्टेट थू किप्टो ग्याफिक याने कि भईया इसको जनेर्ट किया गया हो मीन्स अधर्वाइज जाए बहुत इनई है आपका फोटो हो गया ठीक है यह बहुत इने इंट में इनके सकते हैं इनके अकाउंट्स होते तो इन्वेस्मेंट स्कीम डैट इसको बेचना खाइदना भी होता है यहां पर जो मीनिंग इखा गया वह बहुत ही ज्यादा टेकनिका है एक आम इंसान के यह इसी मैंने आपको एक्जामपाई दिखा दिया कि इतना असान है ठीक है तो आपको समझ में आए क्या होगा कि इस यह वर्चूव ऐसेट्स है तो वह वर्चूव ऐसेट्स बन जाएगा ठीक है जो सरकाय ने बोह दिया यह भी ध्यानग ना इस बात का ठीक है अब दोस्तों आगे आते हैं अब आता है अगी कर्चर इंकम तो सेक्षेंट टू सब सेक्षेंट इसक्षेंट अभी याद जो इंकम होती ही वो एक्जम्ट होती है यानि कि इसके ओपर टैक्स हमको नहीं पेकरना पाथा लेकिन इसको समझेना बहुत इंपोर्टन काम है ठीक है अब दोस्तों आता है इनकम क्या होती है इसको हम लोग देखते है ठीक है कोई भी पैसा हमको मेरिया है वो बार बार नहीं मेरिता है उसको इनकम है ठीक है यानि कि इसका मिरिना नहीं मेरिता है इसको अनधाज़ा नहीं होता कि यह कम नहीं सकता है यह टोटली अनएक्सपेक्टटड होता है तो आप उसको भी कैस्वर इंकम बहुत सकते हो ठीक है तो विनिंग फॉर्म यॉटरी आपने यॉटरी जीत गई क्योस्वर्ड पज़र गेम जीद गया कार्ड भया कैम्बिंग तास्क का गेम खेल के जीद गया जैसे कि आज के टाइम पर आपका एक तरीके से इंकम हो गई ह ठीक है इंकम में आ गई है ठीक है कर दोस्तों आपको तो क्या पों इंकमाइगा तो यह आपका कैस्वर इंकम होगा एंड दोस्तों आपको क्या करता है अगर कोई capital gain हुआ है capital gain का मत्तब होता है कोई आपके पास में long time assets थी आपने उसको बेच दिया क्या कर दिया उसको बेच दिया उसको बेचने से जो आपको profit हुआ वह आपका long time capital gain होता है यह आपका राकरिंग casual income नहीं होगा ठीक है यहरwarising from business or exercise of profession आपको business है कोई path कोई occupation है तो आपका नहीं कम होगा वह और आपका यह to amunization of employee आपको कोई बोनस में गया गया इनकम का पार्ट है तो यह सब आपका क्या वह बहुत आपको इनकम नहीं होगा वाइंटेरी पेमेंट आपको में गई कहीं से आपकी टिप में आपको गिवन इन और नहीं वे टक्सी डिवर्स को तो यह सब आपका नहीं होगा कि आपक तो यह क्या बहुत है आपकी आपकी नाइदर इंकम नौर परसनल गिफ्ट हैंस इसके उपर टैक्स रगता है ठीके जी ओके अब दोस्तों कुछ अधर प्रोविजन्स हैं देख यह एक्सपेंस आ नौट डिटक्टेबर याने कि आगर आप करते हो तो उसको डिटक्ट के सकते याना के माईनस कहीं लुब जाए कि तो आप यह नहीं कह सकते शजटनल ब्रोन का है या तो आप उसको फ्यूचर में या किसी और इंकम से गउल्फ आप consistency नहीं कहसकते हो TDS यानि कि दोस्तों TDS बहुत इंपॉर्टेंट है फुई फॉर्म भी इसका या रखना TDS Tax deducted at source If winning form यहाटई होटई होटई होट इस क्रॉसफट पजाए काइड गेम अदर जैन सोट एक सीड दस हजाए अगर आप काइड गेम घोए किये से दस हजाए जीते हो तो यानि कि आपका TDS कड जाएगा तो आपका यह हो गया फिर दोस्तों यह ट आफ टैक्स का क्या मतलब होता है तो मैं आपका जो टैक्स लगेगा वो 30% के हिसाब से लगेगा यह धानक ना इस बात का ठीक है अब दोस्तों यहां पर आपके आपको बता दिया है तो वह कौन सी इंकम है आपको यह बताना है आपके यह चाहर इंकम होगी की विवादों को सोझाना ठीक है अभड इलड़ को सब्राइब करता है, इसे इंपहसा में कांग इलगा शुक्या। आप धेख सकते हो अब दोस्तो स्सी कौन होता है? तके डोस्तों अब वोता है, वोट करता है उसको स्सीह इस्पर नहीं, ten ठीक है कि वो किसी भी प्रकार का टैक्स पे करता है तो वो कौन कहलाता है S.S.E. कहलाता है ठीक है फुर्ज यारबर टूपे एनी सम या फिर वो किसी भी प्रकार का पैसा पे करया है Income Tax at case आप से या फिर उसके उपर कोई टैक्स पे करया है या फिर इंकम टैक्स डिपार्टमेंट ने उसके उपर कोई पनारिटी कोई फाइन रेगा दिया वो भी क्या बहुते है आपका क्या करयाएगा S.S.E. करयाएगा इनिस्पेक्ट ओफ हूम प्रोसीडिंग उसके उपर कोई केस चरह जाओ ठीक है उसकी इंकम की एसेस्मेंट को यह के या फिर किसी बैनिफिट्स को यह के यानि कि अगर उसके उपर किसी भी टाइप का केस चरह आए इंकम टेक्स के रिगाइडिंग ठीक है तो वह भी S.S.E. कह जाएगा इनिस्पेक्ट ओफ हूम प्रोसीडिंग अंडर एक्ट हैविन एसेस्मेंट ओफ इंकम यह उसकी इंकम कम जादा थी एनिकम को चेक करने की उसके ओपर कोई केस चरह जाएगा तो वह भाहिया भी क्या इसको क्या बते हैं उसको क्या बते को लॉस हो गया इस पेक्ट अगर बात की जाए यहां से यह के यहां तक तो बहिया अगर इंकम टेक्स का कोई केस चरह आए इंकम टेक्स ने आपके ओपर कोई करते हो ठीक है तो आप क्या कहला होगे आपने डिफॉल्ट कर दिया आपने डिफॉल्ट का मतलब होता है कि आपको टेक्स पे नहीं किया तो आप भी एससी कहला होगे ठीक है जी या फिर आपको टेक्स नहीं पे करना है बट किसी और की इंकम होई चैन आपको उसके हैं तो यानि कि SSC वो होता है जो कि tax pay करता है जिसके उपर किसी भी टाइप का केस तरह जाओ income tax के regarding and जिसके उपर fine penalty लगा दिया हो या फिर जिसके उपर क्या बहुत है उसने default कर दिया हो कि वह पैसा नहीं pay कर पाया किसी बतार का default हो गया हो इंटेस का fine card tax का तो वह ससी कर जाता है सेक्शन याद करेंना important है ठीक है जी ओके अब दोसों deemed SSC क्या होता है बहुत important है deemed का मतलब होता है कि यह SSC होता नहीं है यानि कि भया यह SSC होता नहीं है बट इसको SSC मानते हैं एक्जामपर के तोर पर एक बंदा है X ठीक है इसकी death हो गई इसकी death हो गई और यह बहुत income कमा रहा था तो अब इसके बात में जो इसका बेटा होगा जोसका son होगा यह इंगर रिप्रेजन्टेटिव ठीक है इंगर रिप्रेजन्टेटिव तो यह बन जाएगा SSC तो इसके बेटे को इसके income के उपर साया टैक्स पे करना पढ़ेगा तो अब person who is deemed to be an SSC for some other person यानि कि यह SSC बनता है किसी और के यह इसको इसके उपर टैक्स नहीं पे किया गया है उसके बात जो भी इंकम होती है उसके बात बात हो गया जो भी टैक्स बनता है वह उसके यह SSC को पे करना पढ़ेगा ठीक है अब person representing a foreigner जो कि अपने आपको दिखाता कि वह foreigner है और minor है याफ उन्याटिक है treated as a SSC for income of such foreigner minor और उन्याटिक या अगर आप ही प्रसंट करते हो कि आप foreigner हो या फिर माइनर हो या फिर उन्याटिक हो treated as an SSC for the income of such foreigner minor और उन्याटिक जाने कि इनके ये भी कोई और SSC बन सकता है कोई और टैक्स पे कर सकता है ठीक है अब आता है SSC in default या नाम से पड़ा चाहिए कि आगर किसी भी टाइप का आपने डिफॉल्ट कर दिया टैक्स नहीं पे किया या फिर आपको पैनालिटी नहीं को बुला गया ठीक है इन आप नहीं कर पाए तो आप कहलाओगे SSC in default क्या कहलाओगे SSC in default सिंपर सी बात है इस पर कुछ ज्यादा ताम जाम नहीं है यानि कि आपने किसी टाइप का डिफॉल्ट कर दिया तो यानि काम नहीं किया तो आप SSC in default कर जाओगे ठीक है अब दोस पर करते हैं उसको बोरते हैं assessment year जिससार income कमाते हैं उस year को बोरते हैं previous year ठीक है और जिससार कमाई हुई income पर tax pay करते हैं समझ जाओ कि मान्यों कि मैंने 2023-2024 तक income कमाई income को earn किया तो यह मेरा कहलाएगा previous year ठीक है तो 2024-2025 में हम इसका क्या प्रेकरेंगे tax pay करेंगे tax को प्रेकरेंगे यह मेरा कहलाएगा assessment year तो जिससार previous year की income पर हम लोग तक tax pay करते हैं उस year को बोते हैं assessment year क्या बोते हैं यह भी बारा महिने का होता है तो एक assessment year प्रिवेस यह भी हो सकता है और एक प्रिवेस यह एक अप्यार से start होता है और आपका 31 माज को खतम होता है next year अपने previous year की income पर assessment year में जिसको फानेंस यह assessment year बोला गया है इसका section ध्यानक ना ठीक है याइबाई टू पे tax तो यह क्या है section 2 subsection 29 a याइबाई टू टैक्स इन यह सब्सक्राइब टैक्स तो यह बैटी इसको टैक्स टैक्स पे करना है section इसको याद करिए ओके यह होगे अपना अब दोस्तों पर्सन इंकम टैक्स डिपार्ट्मन ने कहा है यह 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 योग है जिनको पर्सन मांते हैं इनको इनको टैक्स पे करना पढ़ेगा इनका section है section 2 subsection 31 तो यह असेस्मेंट डियर का section वर्चुर्ट डिजिटल एसेट्स का पीविए सियर का का इनकों का सब का section आपको पता होना चाहिए तो दोसे पार इनडिविज्वल यानि कि car वह जो हो गया ब्लस्तों इस्टिवेशन पेशन आपका वह बॉड्डि ओटिविजवल हो गया भाई इनका रजूस्ट्रेशन हुआ हो चाहे ना हुआ हो लोकल एथॉरिटी हो गई फिर बहुत कोई भी आर्टी फीस ए जो उपर के छेवों में नहीं आती है वह भी सब गया याने कि कोई भी इंडिविज्वल हो गया आपका कोई इंडिविज्वल कोई भी हुए कोई भी कंपनी कोई भी पार्टनर्शिप कोई भी आपका एउप आपको पर्षण बहुत इंडिविज्वल भाय इनका रिश्टेशन हुआ हो चाहिए यह लोग नॉन एश्टर्ड हो मत्याब नहीं है जैसे कि आपका बजरंग दर कहलो यह क्या एसोसीयेशन ऑपर्षण है ठीक है आईसस हो गया आपका ठीक है कोई भी योकर एथॉरिटी हो गया आपका जैसे नगेख हो गया आपका या फिर इनके यह लगवा रिखो नहीं सब को क्या कहते हैं थीक है यह सब पर्षण कह राते है यह सेक्शन याद करें ना सेक्शन बहुत इंबोटंट रहें ठीक है नीचे आपको पहने के ज़रोत नहीं है आप चाहो तो अपन नौलज को बहाने के यह पढ़ सकते हो ठीक है कौन इंडविज्वल क्या होता है हुए आपको पते योगा हिंदू अंडिवाइड़ फैमिली फिर कंपनी दोस्तों हो गई यहां पे फिर फर्म एउपी बियो योग अथॉर्टी फिर इसे जुडिसे परसन ठीक है तो यहां प में हमको मोटा मोटा यह आज करना है जिससाब हमने इंकम कमाई है उसको सक्षेन याद करिए हो इंकम पर लगता है ठीक है कितने से लगता है जो भी येट पिसकाइब किया गया है finance act के द्वाया तो income tax का जो rate होता है कितना tax लगेगा यह कौन decide करता है finance act decide करता है ठीक है ओके यह हो गया जैने दोस्तों पीवेस यह जो होता है means financial EI immediately preceding the assessment EI तो यह आपके ठीक है अब दोस्तों यहां पे कुछ example दिया गया है कि समझाने के लिए आपको कि the meaning of time previous year can be better understood with the following example एक SSC उसने अपना business comments किया एक जुयाई 2022 को उसे कब किया एक जुयाई 2022 को किया ठीक है तो भाईया in every his case assessment year 2023-24 in each case the preceding year वीवी आपके तो एक जुयाई 2022 पाइस से 31 मार्च 2023 तक उसका previous year होगा फिर 31 मार्च 2023 तक ठीक है फिर एक अप्रियाई 2023 से 31 मार्च 2024 तक उसका हो जाएगा assessment year ठीक है ठीक है तो इन हसाई case में assessment year क्या होगा आपका 23-24 होगा देखे हो 23-24 ठीक है तो यहां पर आपको मैंने अच्छे समझा दिया आप एप देखें न अगर आपका एंगे जन्वरी 2023 को बेजन से टार्ट हुआ एक एपयाई को स्थार्ट हुआ एक अप्रियाई से होना चाहिए था आप कोई बात ही जन्वरी मार्च तो 31 मार्च 2023 महीं आपका खतम हो जाएगा प्रीवेस ही है यानि तीनी महीने का जाएगा है ना जी कोकिटे को एक फानेंसियर होता है एक अप्रयाय से 31 मार्च तक अब इस वाई केस के अंदर है आपने एक जन्वरी को बिजन स्टार्ट किया 2023 यानि कि भईया यह तो खतम ही हो गया ठीक है आपका तो बता क्या जन्वरी फर्वरी मार्च तो 31 मार्च तक आपका खतम हो जागा पूरा तीनी महीने का आपका जाएगा तो बहुत एक अप्रयाइब इनकम में प्रींग स्टार्ट करना सब्सक्राइबता है यानि करना पड़ता है तो अगर कोई सिपिंग कंपनी है जो पानी के जहां जो इंडिया में आती है जाती है और वह बंदा नौन एसिडेंट है तो उसको क्या करना पड़ता है आपको उसी साइट टैक्स पर करना पड़ता है इन दा केस ओफ नौन एसिडेंट जो कि बिजनेस का या सिबिंग बिजनेस एंई इंकम उसको जो भी हो यह पैसेंजर को जाने में जानवलों को गुड्स को समान को पोर्ट इंडिया में आता है वो विभी टैक्स इन इअनिग सेवन पॉइंपड फाइफ प पाई और उसका इंटेंशन ने कि वह वापस आएगा तो इसको उसी साइट टैक्स पर करना पढ़ेगा अगर इंडिया के इंडिया चोल के जायो और कब आओगे पता नहीं तो आपको उसी साइट टैक्स परना पढ़ेगा अपनी इंकम के ओपर ठीक है अगर कोई भाईया इंकम ओफ एक्स वाई जैट को काम को करने के आपने कोई आपने कोई एसोचिएसन मनाया कोई बॉडुर इवेट बनाया तो भाईया उसमें क्यों होता है कि जिस साइट आप को इंकम होई उसी तार आप टैक्स पर कर दो क्योंकि आपका काम खतम भाग जाओग ना इसी उस इंसान अपनी property को transfer कर देता है क्योंकि उसको tax ना देना पढ़े तो यह इस case में क्या होता है कि आपको उसी समय tax pay करना पढ़ेगा उसी साय ठीक है इंकम इंड दोस्तों वह यह जो कि assessment के पहले आता है ठीक है अगर कोई new business है तो उसका previous year मानों उसने एक जन्वरी को start किया तो previous year कम महिने का हो सकता है यहां पर दोस्तों हां बहुत अच्छा अब देखो यहां पर समझते हैं बहुत काम का एक्जामपर यह तो टोटर इंकम ऑफ मिस्टर ए एसस्मेंट यह इस दस याक साथ है इनके इंकम कितनी है दस याक साथ है जाए मिस्टर एक एक अप्रेयर की आपका 2023 से यह के एक त्रिस मार्ज 2024 तो टोटर इंकम ऑफ मिस्टर ए फॉर एसस्मेंट यह यह आपका एसस्मेंट यह यह आपका क्या है इसके पीछे वाल आपका हो जाएगा क्या होते हैं प्रेश यह तो यह आपका एक अप्रेयर 2022 से यह के एक त्रिस मार्ज 2023 यह आपका हो गया प्रीवियस यह है ठीक है यह आपका हो गया तो भई आपको निकायना है कि कितना टैक्स जगएगा सिंपरिसी बात यहां पर होगा क्याना दोस्तों कि जो वह छोड़के जाया है तो उसको उसी साह अपनी इंकम पर टैक्स प उनकाया तो अप्राय मई जून जुयाई अगस्त इन सितमबर यानि पांच महिना बीच जिन पांच महिना बीच जिन तक वो इंडिया में था कितना कमा यह तो टैक्स ओंड़क्षाट कोई उसको टैक्स जरना नहीं परदा टैक्स परसंट मिस्टर एफ स्टु पे टैक्स सब्सक्राइब कोई टैक्स नहीं देना होगा उनको क्योंकि या एक्जम्टेट पांच परसेंट से देंगे वह बाहराजा 500 हो गया फिर दोस्तों टैक्स पांच या सब्सक्राइब कर देंगे तो एक या पांच परसेंट हो गया तो इतना आपको टैक्स पे करना पढ़ेगा तूरंथ आपको इंडिया छोड़ के जा रहे हो ठीक है ओके अब दोस्तों मैक्सिमम मार्जिनर ये त्रीड मैं आपको पहले बता दिया है इसका सेक्शन के वजात क हो ठीक है यह आपका हो गया ठीक है प्रोस्तों पन नमबर क्या होता है जो कि आपके पास में हो MIKE कर 006-172 एक पास में हो खाई सबकराद करने और की ये बंधा आपको अक्ग биमा और चे इनकम करता हैOK आप आज नहीं तो कर नहीं तो पर्सो निटो कभी भी फूचर में टैक्स पे करोगे पैं जो है दस नमबर का आफा नुमेरिक करेक्टर होता है एक्जाम में पूस देगा कि यह अप्र आपीकेशन फॉर पैं यानि कि अगर आपको पैं काइट के यह अप्रिकेशन देनी है तो इफ SSC को PAN नहीं मिया है, permanent account number, full form में रखना है, he must apply, उसको form number 49A में apply करना होगा, form number 49A में, एक time period के अंदर, and accessing officer के पास में power होती है, जो कि वो किसी भी इंसान को PAN number allot कर सकता है, ठीक है, यानि कि कि किसके पास में power होती है, pen number allot करने की, assessing officer के पास में, किस form में हमको apply करन होता, 49A के अंदर, quoting of pen, आपने सुनों होगा कि pen number आपको कहां कहां पर रिखना होता है, ठीक है, तो दोस्तों, आपको जितने भी documents, जितना भी आप income tax का return file करोगे, वहाँ पर आपको pen number रिखना परता है, ठीक है, bank में 50,000 से उपर जमा करोगे, तो आपको pen number रिखना परता है, ठीक है जी, once permanent account number आपको मेरी चाता है, must be quoted उसको हर जगे, returns में, income authority के पास में, चलांस में, payment में, हर जगे आपको उसको रिखना परता है, ठीक है जी, और आपको अपने आधार को pen card से link भी करना है, ये भी government ने क्या कर दिया है, कम पर सही कर दिया है, ये आधार को pen से ये आपको attach करना है, ठीक है, हो गया, तो ये दो को नीचे रिखा भी हुआ है, अब दोस्तों आता है अपना आखरी topic, tax deducted and correction at source, यानि कि ये tax 10 number क्या होता है, ठीक है जी, 10 number, बहुत important है, section इसका देखे हो 203A, ठीक है, every person deducting tax, और correcting tax at source, हर वो इंसान, जो किसी का tax काट रहा suppose कि मैंने अपने employees को पैसा दिया, और मैंने उनका tax काट रिया, तो मुझे 10 number में पास में होगा, तभी हम tax काट सकते है, वनना हम tax किसी का नहीं काट सकते, ठीक है, तो हर वो person जो कि tax काटता है, at source, who has not been allotted tax deducted account number, और tax correction account number, से apply, तो अगर ऐसा कोई बंदा है, जो कि किसी का tax काट रहा है, तो उसको 10 number चाहिए, अगर नहीं है, तो 10 number उसको apply करना पढ़ेगा, form number 49B में, 49B के अंदर, within one month, from the end of the month, याने जिस महिने आपने tax काटा है, किसी का advance, उसी महिने के अंद तक आपको 10 number के ये 49B में apply कर देना है, assessing officer के पास में, for the allotment of tax deduction and correction account number, 10 number के अपने नह आपको साइड डॉकुमेंट्स में इसको रिखना होगा, तो finally हम लोग ने income tax का first chapter खतम करिया, hope कि आपको समझ में आ गया होगा, next chapter अपना है agriculture income, अगर आपको वीडियो अच्छा रगाओ, तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, मत भूना, अगर आप एक एक चीज को अच्छे सा समझाए है, दोस्तों तो ऐसे ही प्रॉपर वीडियो, प्रॉपर MCQ के वीडियो, प्रॉपर, सब कुछ हम लोग को आपको, हम लोग के एप में मिलेगा, तो हमाई एप को डॉनलोड कीजिए, जिसका इन डिस्क्रिप्शन मोक्स में दिया गया, जहां पर आप complete course को purchase करके, आया हम से पुगा income tax के वीडियो को watch कर सकते हैं, ठीक है, ऐसी updates के यह बने रहेगा, में अपने next part में, thank you so much.